ये मैंने लगभग डेढ़ गिलास के करीब पानी लिया है और इसमें अब हम क्या डालेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। जो आज की डाई है वो हर उम्र वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी और बहुत असरदार है। इसके लिए देखिए मैं ले रही हूँ ये तुलसी है। तुलसी को मैंने जैसे ही पत्तों को, बहुत सारे पत्तों को इकट्ठा किया और ऐसे हाथ से सुखाकर बचूर के रखा हुआ है। और इसको सुखाने के लिए आपको सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है, आपको इसे छाया में सुखाना है, धूप में बिल्कुल भी नहीं सुखाना है। और हो सके तो आप इसे थोड़ा सा पतले से कपड़े से कवर कर दीजिएगा, जिससे कि जितने भी इसके अंदर जितनी भी ताकत होती है वो बिल्कुल भी हवा में या धूप में ख़राब ना हो। तो इसे आपको अच्छे से ढककर सुखाना है, वो भी छाया में। तो अब हम क्या करेंगे, डेढ़ गिलास पानी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। ये मैंने गैस को देखिए तेज़ कर दिया है और इसमें डेढ़ गिलास पानी रख दिया है और इसमें लगभग आपको लेना है, अब मैं आपको अंदाजे से बता देती क्योंकि मैं अब थोड़ा सा ज़्यादा सिरम पका के रखूँगी जिससे कि मैं बाद में भी इस्तेमाल कर सकूँ इसे। अब इसे आप अंदाजे से ले सकते हैं, जितना ज़्यादा आपको सिरम बनाना है एक बार आप अच्छे से बना कर रख सकते हैं ज़्यादा सा इसे। तो मैं लगभग चार चम्मच लूँगी भर के इसकी, जिससे कि मैं ज़्यादा इसे दोबारा भी इस्तेमाल कर सकूँ, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आपको बहुत ज़्यादा जल्दी हो हो जाती है और आपके पास कोई भी सिरम नहीं होता है तैयार। तो इसके लिए आप थोड़ा सा ज़्यादा सिरम बनाकर और फ्रिज में स्टोर कर लें, तो इससे क्या होगा, आप इसे कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और गैस को मैंने तेज़ कर दिया है और इसको अच्छे से हम दबाकर इसको अच्छे से पूरा गीला कर लेंगे और इसको हम ढककर पकाएंगे। आपको इसे खुला बिल्कुल भी नहीं पकाना है, इसे आप ढक के पकाएंगे। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी आप तुलसी से अपने कैसे कलर दे सकते हैं अपने बालों को, वो मैं आपको दिखाऊंगी। और आपके सामने मैंने प्लेन पानी रखा था और तुलसी के जो पत्ते थे डंडियों सहित वो मैंने आपके इसमें डाली हैं। और अब हम इसे ढककर पकाएंगे लगभग एक से दो मिनट तक, एक दो मिनट में ही, क्योंकि हमने बहुत बारीक रखा हुआ है। एक दो मिनट में इसका बहुत अच्छा सा सिरम तैयार हो जाएगा। तो अब हम इसे ढक देंगे अच्छे से और गैस को थोड़ा सा कम कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक पकाएंगे अच्छे से। ये जो तुलसी का पानी हमने पकाया था वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है और अब आपको दिखाती हूँ मैं ये कितना ब्लैक है। ब्लैक होने के साथ साथ ये बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा और बहुत ही पावरफुल है सफ़ेद बालों को काला बनाने के लिए। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ इसे रूट टचअप बनाना। इसके लिए आपको क्या करना है, एक बर्तन लेना है, उसमें सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ ये बनाया हुआ है, मैंने आपको बताया था मेलानिन पाउडर, ये आंवला चाय पत्ती दोनों चीज़ों को भूनकर पीसकर बनाया हुआ। इससे बहुत ही जल्दी बालों में कलर आता है और मैं इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करती हूँ इसलिए। तो अब हम ये ले लेंगे एक स्पून, एक चम्मच के करीब, तो ये मेरा एक चम्मच के करीब है। और दूसरी चीज़ इसमें लेंगे, ये देखिए ये जो गुड़हल के फूल होते हैं उसके जो पत्ते होते हैं उसका पाउडर हम लेंगे, क्योंकि ये बालों को काला बनाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं। तो एक चम्मच के करीब हम इसमें ये लेंगे। ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छी होती है सफ़ेद बालों को काला बनाने के, आप देख सकते हैं। तो ये मैंने लिया है एक चम्मच गुड़हल के पत्तों का पाउडर और दूसरा एक चम्मच ही चाय पत्ती और आंवला दोनों को भूनकर उसका पाउडर। तो ये दोनों चीज़ें बालों के लिए बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी होती हैं काला बनाने के लिए। तो मैं आपको अभी थोड़ा सा जितने मेरे बालों की जड़ें हैं उसमें लगाने के लिए बताऊंगी, तो आप इसे ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हैं। और अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। और अपने बालों में जैसे आपको सिर को वॉश करना है उससे पहले अपने बालों में लगाकर बहुत ही जल्दी बालों को काला बना सकते हैं। तो इस तरीके से इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अभी अब तो क्योंकि ये चीज़ें दोनों मेरी घर की बनी हुई हैं, ये जो गुड़हल के पत्ते होते हैं उसका पाउडर भी मैंने घर में बनाया हुआ है, क्योंकि मेरे यहाँ गुड़हल बहुत होता है और मैं बालों के लिए ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ। देखिए इस तरीके से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जितना ये मिक्स होता रहेगा 10 से 15 मिनट बाद ये बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा। अब मैं आपके सामने इसको देखिए मिक्स करके दिखा रही हूँ। इसमें मैंने कुछ हर्ब नहीं लिया, सिर्फ तुलसी के जो पत्ते होते हैं उसका पानी पकाया था मैंने, और दूसरा आंवला और गुड़हल के जो पत्ते हैं वो लिया है मैंने इसमें। ये देखिए अब ये बहुत ही ब्लैक हो चुका है और इसे लगाने का तरीका बहुत ही सिंपल है। इसको आपको जो ब्रश होता है उसकी सहायता से बालों में लगाना है। अगर आप चाहते हैं इसे पूरे बालों में लगाना तो आप इसे पूरे बालों में अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो आप इस टाइप जैसे ये ब्रश होता है लगाने वाला या फिर टूथ ब्रश से आप इसे अपने जो बालों की सफ़ेद जड़ें दिखाई दे रही हैं उसमें अप्लाई करें। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा वाइट है और आप चाहते हैं पूरे बालों में इस पैक को लगाना तो आप इसे पूरे बालों में भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा और बहुत ही यूनिक है ये पैक जो मैं आपको बता रही हूँ। इससे बहुत जल्दी आप अपने सफ़ेद बालों को कलर दे सकते हैं और इसका रिज़ल्ट ऐसा है बालों में, ये धीरे धीरे आपके बालों में वर्क करना शुरू करेगा और जो सफ़ेद बाल आपकी बहुत ज़्यादा जड़ों से सफ़ेद हो गए हैं ना, वो किसी भी उम्र में हो वो काले होने शुरू हो जाएंगे। बस आपको इसे रेगुलर इस्तेमाल करना है और ये हर उम्र वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा सेफ़ है। और दूसरी बात, इसे यूज़ करने के बाद आपको किसी भी शैम्पू का यूज़ नहीं करना है। आप इसे लगाने के बाद नॉर्मल सिर से सिर को प्लेन पानी से वॉश करें। अगर आप चाहें तो इसे रात को भी अच्छे से बालों की जड़ों में लगाकर शावर कैप पहनकर सो सकते हैं, तो और भी अच्छा रिजल्ट रहेगा इसका। तो आप इसे बनाइएगा, इस्तेमाल कीजिएगा, कैसा लगा वो मुझे ज़रूर बताइएगा। और आज की वीडियो बहुत ही यूनिक है, हर उम्र वालों के लिए बहुत ही अच्छी है, बहुत ही सेफ़ है।